नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश आज के मुख्य समाचार। पोखरण में 11 मई उन्नीस को हुए परमाणु परीक्षण के आज 25 साल पूरे हो गए हैं। आज ही के दिन भारत ने राजस्थान के पोखरण में तीन परमाणु हथियारों का परीक्षण किया था। पोखरण फील्ड फायरिंग रेंज में खेतोलोई गाँव के पास कुल पाँच टेस्ट हुए थे, जिनमें दो टेस्ट दो दिन बाद तेरह मई को किए गए थे। इसके साथ ही भारत भी परमाणु हथियारों वाले देश की लिस्ट में शामिल हो गया। इसकी वर्षगांठ के तौर पर हर साल राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस मनाया जाता है। मध्य प्रदेश में the Kerala story film tax free ही रहेगी। गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने खुद इसकी पुष्टि की है। गुरुवार को उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने फिल्म को टैक्स फ्री करने की घोषणा की थी। फिल्म टैक्स फ्री है और टैक्स फ्री ही रहेगी। किसी भी फेक आदेश को नहीं माने। सिनेमा घर वालों और लोगों से अपील है कि वे भ्रम में न आएं। धार में क्राइम ब्रांच और पुलिस की टीम ने गुरुवार को इंदौर फोर लेन पर अमूल दूध लिखे एक कंटेनर को पकड़ा। जांच में कंटेनर में पार्टीशन कर रखी गई 36 लाख रुपए की शराब जब्त की गई। इसे गुजरात में खपाने की तैयारी थी। मुखबिर की सूचना पर पुलिस की दो टीमों ने ये कार्रवाई की। तस्करों ने फिल्म पुष्पा की तर्ज पर ट्रक में पार्टीशन बनाकर शराब तस्करी कर रहे थे। आय से अधिक संपत्ति के मामले में लोकायुक्त ने आज बड़ी कार्यवाही की। एमपी पुलिस हाउसिंग कॉरपोरेशन में कार्यरत सब इंजीनियर हेमा मीणा के फार्म हाउस पर छापेमार कार्रवाई की गई। इस छापेमारी में करोड़ों रुपए की संपत्ति का खुलासा हुआ है। कई जमीन के खुलासे हुए हैं। तेरह साल की नौकरी में उन्होंने आय से 332 प्रतिशत ज़्यादा प्रॉपर्टी बना ली। उनकी मंथली सैलरी तीस हजार रुपये महीना है। सुबह छः बजे से जांच जारी है। अब तक सात करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी मिल चुकी है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान 14 मई को सागर जाएंगे। वे सागर में आयोजित होने वाले संभागीय कुशवाहा समाज के सम्मेलन में शामिल होंगे। सीएम के आगमन को लेकर पुलिस और प्रशासन ने तैयारियां शुरू कर दी है। रायसेन जिले के सांची में भोपाल की तरफ से जाने वाली ट्रेन पंजाब मेल से विदिशा और सांची के बीच आठ ऊंट चपेट में आ गई। इस दुर्घटना में ऊंटों के चिथड़े उड़ गए। वहीं कुछ ऊंट कटने के बाद आगे इंजन में फंस गए, जिससे ट्रेन को वहीं रोकना पड़ा। वहीं दूसरा सड़क हादसा भी रायसेन जिले में हुआ। एक बस अनियंत्रित होकर पलट गई, जिससे एक दर्जन से ज़्यादा लोग घायल हो गए। उज्जैन में रोड क्रॉस कर रही एक हाई स्पीड कार और सड़क पर तेज रफ्तार से जा रही बाइक में जोरदार भिड़ंत का वीडियो सामने आया है। टक्कर इतनी भीषण थी कि इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि टक्कर के बाद बाइक सवार दोनों युवक हवा में करीब 10 फीट तक उछले, फिर घिसटते हुए सड़क किनारे जाकर गिरे। इस हादसे में एक युवक की मौत हो गई, जबकि दूसरा घायल है। सुप्रीम कोर्ट ने गुरुवार को फैसला दिया कि दिल्ली में सरकारी अफसरों पर चुनी हुई सरकार का ही कंट्रोल रहेगा। पांच जजों की संविधान पीठ ने एक राय से कहा, पब्लिक आर्डर, पुलिस और जमीन को छोड़कर उपराज्यपाल बाकी सभी मामलों में दिल्ली सरकार की सलाह और सहयोग से ही काम करेंगे। पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान को गिरफ्तारी के दो दिन बाद ही सुप्रीम कोर्ट ने रिहा कर दिया। चीफ जस्टिस की अगुवाई वाले तीन जजों की बेंच ने गुरुवार को खान की गिरफ्तारी को गैरकानूनी बताते हुए नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो से कहा कि इमरान को रिहा करें।
मध्य प्रदेश में अब टेम्परेचर का टार्चर दिखने लगा है। पिछले तीन दिनों से गर्मी लगातार बढ़ती जा रही है। गुरुवार को रतलाम और धार प्रदेश के सबसे गर्म शहर रहे। यहाँ पारा चौवालीस डिग्री के पार जा पहुँचा। भोपाल और इंदौर में इस सीजन में तापमान पहली बार इकतालीस डिग्री क्रॉस कर गया। प्रदेश के 22 जिलों में 40 डिग्री से ज़्यादा तापमान दर्ज किया गया। प्रदेश के प्रमुख शहरों भोपाल में इकतालीस दशमलव चार, इंदौर में इकतालीस दशमलव चार, ग्वालियर में चालीस दशमलव तीन और जबलपुर में चालीस डिग्री तापमान रहा। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक 15 मई से पहले प्रदेश के सभी शहरों में तापमान दो से तीन डिग्री बढ़ेगा। कल दिन भर की प्रमुख खबरों के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुभ रात्रि।